वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो प्लीज चैनल को मेरे सिस्क्राइब करें और गंटी के आइकॉन पर प्लिक करके इसको ओन करें ताकि आने वाली नोटिविशन आप हालो दोस्तों मैं हूं ताहिर ये आप देख रहे हैं मिस्तू बशा सी ओल्टिनेटर जो होंडा कार का है उसका रिगुलेटर है तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे दोस्तों के इस रिगुलेटर को हम लिटिनेटर में कैसे फिट करते हैं और किन-किन बातों को आमें ध्यान रखना पड़ेगा तो आप ये देखिए दोस्तों इसमें चार पॉइंट होते हैं और ये रेगुलेटर है मिस्तु बशी अल्टिनेटर का तो ये इसको देखो दोस्तों ये पुराना ये खराब हो चुका था तो हमने इसमे नया अंदर लगा दिया है अब लगाने के बाद दोस्तों ये इस तरह की का अल्टिनेटर होता है दोस्तों आप ये देखिए यहां पर इस कटाउट के ये पॉइंट आ जाते हैं और प्लीज अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें सिस्क्राइब करें और मेर लगाने में ज़्यादVA कुछ परहशनी वाली बात नहीं है अराम पर रूरर ओ र्जऴ दिए तो ये देखिए दोस्तों में आपको गंपने ले तुर्व देखिए दोस्तों इस तरह की यह आप तो ल्याने के बाहर तो अनुद्व को चौंद हैं यह और प्रशक्त तो यह करना पड़ता है तो यह के कनेक्शन हो जाते हैं अच्छी तरीके से करें सोल्डिंग करते हुए एक बात का ध्यान रखें दोस्तों कि यहां पर इस जब सोल्डिंग करें आप तो इस कट आउट को हलका सा नीचे प्रेस करकर रखें ताकि क्या है कि अपनी जगह पर सह जगह बेट जाए नहीं तो दोस्तों क्या होता है कि फिर यह नीचे नहीं बेटता है और मांका ट्यड़ा आउट रह जाता है तो आप इस बात का ध्यान करें जब भी यह सोल्डिंग करें तो पहले स्कूर को बड़े अच्छी तरीके से टाइट करके फिर सोल्डिंग करते हुआ इसे नीचे की और धकेल धकेल हैं ताकि अपनी जगह पर असानी से बेट जाए और सोल्डर आप अच्छा लगाएं लूस कनेक्शन इसमें ना रह सके दोस्तों इन बातों को हमेशा ध्यान रखें दोस्तों कि आप जब भी सोल्डिंग करते हुए सोल्डर का बड़ा अब देखको जर दिख्कर यहां पर अब यह हम दोस्तों जब इसको डालने से पहले हमको यह कारवन को अंदर ए तो यहां पर क्या होता है दो कि हम ने इसा टूल बना रखा है इत arrow आगर अगर लगए वीडीयो लाइकसा दोस्तो तो लाइक करना शूक्राइब करना प्लीज तो आप यह देखी दोस्ताइब से अपने शूक्यार इसलिए लोई की तार से इसको पीछे से डालते हैं और फिर यहां से इस टूल की मदद से इस कार्बन को अंदर थोड़ा सा दखेलते हुए इस पीछे जो हम वो तार है दोस्तो उस तार को यहां पर इस कार्बन में छेद होते हैं दोस्तों तो इस टूल की मदद से दोस्तों क कार्वन को अंदर दबाते हूं इस तौर को अंदर यहां पर हो सके तो मारकर इसका टारो को अंदर डाल से दालने के बाद दूस्तो इसका जैसा भी जिस तरीके से आफको रखना है जैसा आप फिटिंग खर दें दूस्तो इसका घ्यान रखने है जो यह क्या अगर फिट हो जाएगा तो गाड़ी में फिट नहीं होपाँगा तो प्लीस मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगता है आपको तो और नहीं नहीं जानकर या मैं अपने वीडियो को लाता रहता हूं दोस्तों तो आपको इसी तरीके के नहीं नहीं अल्टिंटर कार के वगरा बड़ी गाडियों के सभी के बारे में तो इस तरीके से इस अल्टींटर को आप फीट करते हैं दोस्तों और ऐसे गुमा के देख लें दोस्तों कि यह जाम तो नहीं है फिर इसके इस्टेट बराबर से आप टाइट कर लें वेसे सब मेकी निकल भाई अच्छी तरीके से जानते हैं दोस्तों यह वीडियो बनने का म सकतुके तो चुछ तो जान करी मिल जाती है दोस्तों कि यह कोई तकलिफ आती है तो हम एसे वीडियो बीज़ेख टेए तो आप इसको दोस्तों नहीं फीट कर दिया है वीच कोहामंदाने से चेक के लेते हैं मसी माशनि पर तो यह चाउदाग वॉल्त बताओह दोस्तों त चोदा वल्ड बताने बहुत है दोस्तों तो आप दोस्तों प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें अगर वीडियो अच्छा लगते हैं और इस चैनल पर अच्छे वीडियो इलेक्टी के बारे में लाता रहता हूं दोस्तों वाइरिंग से रिलिटेट या तो प्लीज आपका बहुत बहुत थैंक्स